Hello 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 dear bankers, कैसे हैं आप सब लोग? I hope सब मस्त हैं, ज़बरदस्त हैं। हम कर रहे हैं मॉड्यूल बी तैयार for your paper number two PPB, जहां हम समरी फॉर्मेट में अपना पूरा concept for all your unit 55 कर रहे हैं, जहां हम मॉड्यूल डी ऑलरेडी कर चुके हैं, मॉड्यूल बी के यूनिट 22 और यूनिट 23 ऑलरेडी कर लिया है हमने। आज हम यूनिट 24 करने चल रहे हैं, जहां पर हम ऑपरेशनल एस्पेक्ट्स ऑफ लोन समझेंगे, जहां किस तरीके से 2010 से पहले, फिर 2016 में, 2010 में, 2016 में और आज करंट सिस्टम क्या है, किस तरीके से क्या बेंचमार्किंग लोन का इंटरेस्ट एटसेट्रा रहता है, उसके बारे में बात करेंगे। एजुकेशन लोन, व्हीकल लोन को टच बेस करेंगे और थोड़ी निटिग्रिटीज जानेंगे जो इस चैप्टर में हमारे लिए इम्पॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछी जा सकती है। नेक्स्ट ट्वेंटी ऑड मिनट्स लगाएंगे और इस चैप्टर को स्ट्रांगली कंसेप्चुअली समझ लेंगे। बाकी एमसीक्यूज फॉर्मेट में आने वाले आ, कुछ दिनों में मैं आपके साथ लाइव आऊँगी to do your MCQ practice for module B, तो वहाँ पर हम चीज़ों को और डिटेल में जानेंगे। बट आज कंसेप्चुअली तो चीज़ों को समझ लेते हैं इन अ स्मार्ट मैनर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, हम ऑपरेशनल एस्पेक्ट्स ऑफ लोन समझेंगे। Actually particularly it is loan account that we are going to talk about. Giving an intro, interest rate क्या है? uh, जो इंटरेस्ट रेट होता है हम जब लोन देते हैं, that's basically that's a profit that the bank is earning. जो हम लोन्स पर इंटरेस्ट देते थे, इंटरेस्ट रेट हुआ करता था पहले, वो रेगुलेटेड होता था, आज it is deregulated, depends on banks policies. But of course RBI की तरफ से कुछ नॉर्म्स तो आते हैं, मिनिमम एटलीस्ट उतना तो अपन को फॉलो करना होता है। नॉर्मेटिव रेगुलेशंस के बारे में बात करें जो आरबीआई ने दी है, वो आपका बेसिक फ्रेमवर्क है, एटलीस्ट this है ना, जो डिटरमाइन करता है कि अलग अलग तरीके के लोन, जो लोन के प्रोडक्ट्स हैं, let's say for example working capital के लिए है, इंडिविजुअल के लिए है, किसी ब्लाइंड पर्सन के लिए, let's say तो वेरियस लोन प्रोडक्ट्स पे क्या at least normative basic rate रहेंगे, वो आरबीआई के थ्रू आते हैं। इनिशियल अप्रोच बोले तो पहले हम P M P L R prime lending rate इस्तेमाल किया जाता था, जो कि इंटरनल बेंचमार्क है। फिर अपन के पास बेस रेट आया 2010 में, 2010 में, कि इतना यूज़ किया जाएगा, इतना परसेंटेज रहेगा। ओके, इसमें कुछ चेंजेस हुए, कुछ एडवांस नो एडवांसमेंट हुई कि बैंक के एम्प्लॉयज़ के लिए ये फॉलो नहीं होगा एटसेट्रा, कुछ पॉइंटर्स आए 2012 के अंदर। 2010 से आ, में आए थे बेस रेट, उसके टू इयर्स बाद ही यहाँ पर कुछ मॉडिफिकेशंस हुए। फिर 2016 में हमारे पास एमसीएलआर आया। एमसीएलआर एक फुल फॉर्म बेस्ड क्वेश्चन मैकमिलन में दिया हुआ है हमें, हमसे पूछा है what's the full form form for MCLR.
That is marginal cost of fund based lending rate. ये अपन को लर्न करना है इसका फुल फॉर्म, है ना, क्योंकि मैंने आपको बताया जब हमारे पास ऑप्शंस में क्वेश्चन होते हैं वहाँ पे हम बहुत मिस्टेक कर सकते हैं। Okay, as internal benchmark encourage switching over to external benchmark. मतलब पहले हम इंटरनल बेंचमार्क था 2010 से पहले, उस पर ही काम होता रहा, बेस रेट आया, बेस रेट में कुछ मॉडिफिकेशंस हुई, एमसीएलआर आया, बट 2019-20 में अपन के पास आज हम एक्सटर्नल करंट सिचुएशन बताएं, अगर मैं आज करंट सिचुएशन के करंट सिनेरियो के बारे में आपसे बात करती हूँ तो हम एक्सटर्नल बेंचमार्किंग को फॉलो करते हैं। Okay, Reserve Bank working group on benchmark prime lending rate, जिसे हम बीपीएलआर बोल रहे हैं, इनके जो चेयरमैन थे, चेयरमैन हैं दीपक मोहांती। यहाँ से एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ओके, तो आपसे पूछते हैं जो, अ, बेंचमार्क प्राइम लेंडिंग रेट के चेयरमैन है वो कौन है? So the name here is Deepak Mohanty. यहाँ से अभी तक क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, बट मुझे लगता है कि इस अटेम्प्ट में आपसे यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बेस रेट सिस्टम जो है बीपीएलआर से, अ, रिप्लेस हुआ था। एक्चुअली बी, पहले बीपीएलआर हुआ करता था। इस तरीके से मैं इसको आपके लिए टाइमलाइन बना देती हूँ। पहले अपन के पास बीपीएलआर था, फिर अपन के पास बेस रेट आया, बेस रेट में कुछ मॉडिफिकेशन हुए बट है था बेस रेट ही, फिर एमसीएलआर आया। आज हम एक्सटर्नल बेंचमार्किंग का इस्तेमाल करते हैं। ओके, ये 2010 में, 2000, अगर मैं टाइमलाइन बना देती हूँ, दिस इज 2010, ये 2010 से पहले 2008 के आसपास है, ये 2016 है और ये हम करंट सिनेरियो के अंदर बात कर रहे हैं। ओके जी, तो एमसीएलआर बेसिक नॉर्म्स क्या है, इंपॉर्टेंट है, है ना, इसलिए मैं इसकी डिटेलिंग आपके लिए लाई हूँ। यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। जो सारे फ्लोटिंग रेट रुपी लोन्स हैं, चाहे वो सैंक्शनिंग की बात हो चाहे रिन्यू की बात हो, ये 2016 में जैसे मैंने आपको टाइमलाइन बना के दिया हो रहा है। MCLR which is an internal benchmarking for such purposes shall comprise of, जैसे मान लेते हैं कि इंटरेस्ट रेट दे रहा है बैंक कि इतने रुपए में मैं इस प्रोडक्ट का रेट देने वाला हूँ, ठीक है, या व्हीकल लोन है, एजुकेशन लोन है, जो भी what ever is the product, इसके लिए इतना रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा। उस, उस रेट ऑफ इंटरेस्ट तक पहुंचने के लिए मान लेते हैं ये पेन मैं बोल रही हूँ मैं 100 रुपये का बेचूंगी, ये 100 रुपये मैंने कैसे डिसाइड किए, मेरा खर्चा कितना हुआ, मैंने सैलरीज कितनी ली दी, मैंने, अ, मेरा शिपमेंट कॉस्ट क्या है, ये सब खर्चे मैं जोड़ूंगी ना, उसी तरीके से इंटरेस्ट पे पहुंचने के लिए मेरा कॉस्ट ऑफ फंड क्या है, जो बैंक पैसे दे रहा है वो किसी से लेके दे रहा होगा, कोई यहाँ पर डिपॉजिट करा उसको रेट दिया होगा, तो वो खर्चा उठाएगा। फिर नेगेटिव कैरी ऑन अगर कोई C R R cash reserve ratio जो कि साढ़े चार परसेंट आपको मेंटेन करना होता है, एन टी डी एल, इसके बारे में आप आई ई आई एफ एस में पढ़ रहे होंगे, अगर आप नहीं पढ़ रहे हैं तो जल्दी पढ़ेंगे। नेगेटिव कैरी ऑन अगर कोई है तो उसको उठा लेना होगा। बिजनेस को चलाने का खर्चा, बैंक को चलाने का खर्चा, एसी है, एम्प्लॉयज़ है, प्रिंटिंग चार्जेस है, स्टेशनरी चार्जेस है, एटसेट्रा, वो खर्चा उठाओगे। और कितने समय के लिए दे रहे हो, समय, समय भी तो इम्पोर्टेंट है ना, ज़्यादा समय के लिए तो अकॉर्डिंगली इंटरेस्ट भी हो जाएगा, रिस्क ज़्यादा है, ज़्यादा समय के लिए दे रहे हैं तो। ओके, तो आपसे एग्जाम में पूछ लेते हैं कि, अ, जो एम सी एल आर है उसमें क्या-क्या चीज़ों को, अ, नो तवज्जो दिया जाएगा या क्या क्या चीज़ों को कंसिडर किया जाएगा to come to that internal benchmarking. That is कितना खर्चा हुआ आपका, ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना है, पैसों को सबसे पहले लाने का खर्चा कितना है, अगर कोई नेगेटिव कैरी ऑन है सी आर आर का, प्लस कितने समय के लिए आप दे रहे हो, वो सब बातों का ध्यान रखेंगे एम सी एल आर तक पहुंचने के लिए। इम्पॉर्टेंट है, एम सी क्यू यहाँ से बन सकते हैं। जो मैं आपके साथ प्रैक्टिस करूँगी तो मैं यहाँ से इस टॉपिक से भी क्वेश्चन लेकर आऊँगी। ओके, तो जितना अच्छे से आज आप अपने दिल, दिल, दिल में, दिमाग में इस टॉपिक को उतार लेंगे, उतना बार, जितनी बार हम रिवीजन कर लेंगे आपके एग्जाम से पहले, वो आपके लिए उतना फायदेमंद होगा। ठीक है, अब बात करते हैं कि कितनी बार एम सी एल आर पब्लिश होता है। एटलीस्ट, इससे ज़्यादा हो सकता है, ये एटलीस्ट है, कम से कम है, कम से कम इतनी बार, कम से कम पाँच बार तो एम सी एल आर, अ, पब्लिश होता है बाय बैंक, हर रोज़, हर महीने, हर तीन महीने, हर छः महीने, हर साल, हर रोज़, ओके, हर महीने। फोर्टनाइटली नहीं होता, एग्जाम में पूछेंगे फोर्टनाइटली होता है, नहीं, मैंडेटरी नहीं, आपकी मर्जी आप करना चाहो तो एज ए बैंक, पर एटलीस्ट इतनी बार करना है, हर रोज़, हर महीने, हर तीन महीने, हर छः महीने और हर साल। Yes, one, one day, one month, three month, six month and twelve months या वन ईयर। ओके, जो स्प्रेड चार्ज रहता है, मतलब जो इंटरेस्ट रेट चार्ज हो रहा है एग्जिस्टिंग पे, existing borrower shall not be increased except, जो इंटरेस्ट रेट आप पे चार्ज हो रहा है, वैसे तो चेंज नहीं, अगर मान लेते हैं आज दस परसेंट है, दो साल बाद वो आपने सबके लिए ग्यारह परसेंट कर रखा है, ऐसे चेंज नहीं होगा कि आपका दस था हम ग्यारह करें क्योंकि अब ग्यारह है। एक्सेप्ट, यहाँ पे एक्सेप्शन है, on account of deterioration in the credit risk profile. Credit risk profile अगर ख़राब हो रही है, बंदा डिफ़ॉल्ट कर रहा है, लेट पेमेंट्स दे रहा है, तो हाँ हो सकता है इंटरेस्ट रेट आपका चेंज कर दिया जाए। अभी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, नॉर्मल डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंटर है। ठीक है जी, बहुत बढ़िया। अब अगर मैं एक्सटर्नल बेंचमार्किंग बेस्ड रेट बात करती हूँ तो दो हज़ार उन्नीस में आरबीआई ने इश्यू करी कुछ इंस्ट्रक्शंस जहाँ पे कुछ कैटेगरीज को एक्सटर्नल बेंचमार्किंग रेट्स का इस्तेमाल करना है। लगभग अक्टूबर, अगर मैं बोलूँ precise date, I think it is first October, yes it is first October, Gandhi ji के बर्थडे से एक दिन पहले ऐसे याद कर लीजिए। सारे न्यू फ्लोटिंग रेट, चाहे वो पर्सनल हो चाहे रिटेल लोन हो, चाहे बिजनेस के लिए ले रहे हो चाहे पर्सनल के लिए ले रहे हो, चाहे housing, auto etcetera, floating rate loans extend by bank, चाहे वो माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए हो, है ना, अ, मतलब बाई बेसिकली माइक्रो और स्मॉल इंडस्ट्रीज के लिए 2019 में और मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए 2020 में कुछ बेंचमार्क रेट्स थे वो बता दिए गए थे। क्या थे ये लर्न करना है, we have to learn this by heart it, ठीक है। अगर आप मिलीनियर, wait guys give me a moment, happy Rakshabandhan. <laughs> Sorry guys, my daughter is making greeting card for her father for Rakhi, तो <laughs> पूछने आई थी मुझसे कि मैं क्या लिखूं। खैर coming back to the topic, ये अपन लर्न करना है, है ना। अगर आप मिलीनियल, मिलीनियल <laughs> मेरे जैसे तो बाय हार्ट कर लीजिए, और जेंजी वाले लोग हैं तो लर्न कर लीजिए, या जो भी आप भाषा यूज़ करते हैं वो कर लीजिए। खैर यहाँ पर हम बात कर रहे हैं क्या क्या चीज़ें, क्या क्या पॉइंटर्स यहाँ पर इंक्लूड होंगे फॉर दिस माइक्रो स्मॉल जो, अ, उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस से आ गया था और मीडियम जो 2020 से आया, आरबीआई का पॉलिसी रेपो रेट, इनमें से कोई एक होगा, इनमें से कोई एक होगा। Okay, government of India 3 months T bill yield published by the FBIL, that is Financial Benchmark India Private Limited, इसका फुल फॉर्म भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, full form is also important for you. Financial Benchmarks India Private Limited, चाहे वो 3 महीने वाला हो चाहे 6 महीने वाला हो या फिर कोई भी और बेंचमार्क इंटरेस्ट रेट जो कि एफबीआईएल ने पब्लिश किया, इनमें से कोई एक आपको लेना होगा। कौन में कौन कौन सा, या तो आरबीआई की तरफ से जो पॉलिसी रेपो रेट है या फिर एफबीआईएल द्वारा जो गवर्नमेंट, अ, यील्ड बॉन्ड्स हैं, है ना, government of India 3 months, uh, T bill है जो कि पब्लिश करी जा रही है बाय एफबीआईएल। एफबीआईएल का फुल फॉर्म है Financial Benchmarks India Private Limited, चाहे वो 3 महीने वाली हो चाहे 6 महीने वाली हो चाहे कोई और भी हो जो कि एफबीआईएल द्वारा पब्लिश करी गई है। लर्न, ओके, जो अडॉप्शन है मल्टीपल बेंचमार्क्स का by the same bank is not allowed within the loan, same loan category. मतलब अगर मैं व्हीकल लोन के बारे में बात कर रही हूँ, उनमें किसी एक में, अ, एफबीआईएल 3 मंथ वाले लेते हैं, किसी में एक में 6 महीने वाले लेते हैं, that's not allowed. Same product category में नॉट अलाउड। ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। ओके, वेरी इंपॉर्टेंट है।
वेरी इंपॉर्टेंट है। ओके ना क्रेडिट मैनेजमेंट, जैसे कि मैंने आपको बताया क्रेडिट रिस्क होता है तो उसे मैनेज करना भी ज़रूरी है, है ना। हम क्या बोल रहे हैं, क्रेडिट मैनेजमेंट एक ऐसा प्रोसेस है जिससे आप अप्रेज कर पाते हो, सैंक्शन कर पाते हो, मॉनिटर कर पाते हो कि आपका पैसा, जो आपने पैसा दिया वो वापस आएगा कि नहीं आएगा, तो सही से आएगा ना, जो इंटरेस्ट रेट एटसेट्रा है। बेसिकली आप रिकवरी देख रहे हो कि पैसे रिकवर हो पाएँगे ना, with a view to increase the revenue of the bank. पैसा हम profitability one of the cardinal principles भी था, if you remember unit 22, S square P square L R, profit purpose P था ना प्रॉफिट, तो यस रेवेन्यू तो हम बढ़ाना चाहते हैं, उसको मद्देनजर रखते हुए जो प्रोसेस हम अप्रेज कर, अप्रेजिंग के लिए कि कितना लोन देना है, देना है कि नहीं देना है, और दे दिया तो सैंक्शनिंग हो गई, अब उसको मॉनिटर भी करना है कि पैसे दे रहे हैं, आ रहा है ना, ई एम आई रीपेमेंट हो रही है ना, जो हमारे चार कार्डिनल पैरामीटर्स यूनिट 23 में देखे थे उनमें से एक ये भी था, है ना, रिकवरी कैसे हो रही है, तो मॉनिटरिंग में आ जाती है। क्रेडिट मॉनिटरिंग को हम डिफाइन कर सकते हैं कि कॉन्टिन्यूअसली हम सुपरवाइज कर रहे हैं ताकि बैंक इंश्योर कर सके कि जो उसने पैसे दिए हैं, जो क्वालिटी ऑफ लोन है वो डेट्रॉइट ना हो रहा हो या एनपीए के कगार पे नहीं जा रहा हो। इसलिए ये चार अंडरलाइनिंग पॉइंट्स क्रेडिट मॉनिटरिंग से हम रिलेट कर रहे हैं। मतलब सुपरविजन हो रहा है लोन अकाउंट का, कॉन्टिन्यूअसली हो रहा है, एक बारी की एक्टिविटी नहीं है ये। इंश्योर किया जा रहा है कि जो क्वालिटी है असेट का वो बढ़िया रहे, है ना, और जो भी रूल्स रेगुलेशन एटसेट्रा है वो फॉलो हो रहे हों as per income recognition and IRAC, that is income recognition and asset classification. Asset classification के बारे में हम और बातें करेंगे जब हम पढ़ेंगे यूनिट 28 एनपीए वाला चैप्टर पढ़ेंगे, डॉक्यूमेंटेशन वाला चैप्टर पढ़ेंगे। ओके, इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम वेरीफाई करते रहें कि बोरोअर ने जो टर्म्स और कंडीशन पर सैंक्शनिंग हुई थी जो लोन, वो फॉलो हो रहा हो, क्योंकि अगर उसमें डिफ़ॉल्ट हो रहा है, उसमें अगर डिविएशन हो रहा है, तो देयर इज अ पॉसिबिलिटी कि लोन जो अमाउंट दिया वापस ना भी आए। इम्पॉर्टेंट है डेफिनेटली, है ना, इसमें कोई दो राय नहीं है, ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। ओके ना, लेट्स टॉक अबाउट, मैं दो तरीके के लोन्स के बारे में इस चैप्टर में बात करूँगी, एक है एजुकेशन लोन, एक है व्हीकल लोन। दोनों इंपॉर्टेंट है। वैसे तो हमारे पास काफ़ी डिटेल में और बातें हो रखी हैं, जैसे गोल्ड लोन है या फिर सिक्योरिटी बेस्ड लोन है, तो सिक्योरिटी मतलब शेयर, शेयर्स एटसेट्रा को रख के, गिरवी रख के लोन लिया जा सकता है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं किसी किसी चैप्टर में बात हो रखी है, इसलिए मैंने एक्सप्लिसिटली इस चैप्टर में उसे मेंशन नहीं किया है। पर जहाँ पे भी रेलेवेंस आपके लिए इंपॉर्टेंट रख रहा होगा टॉपिक, मैं आपके लिए वो लेकर आऊँगी, और एटलीस्ट एमसीक्यूज तो लेकर आऊँगी ही, ताकि आप अपने एग्जाम के लिए रेडी हो जाए। तो इस बात के लिए निश्चिंत रहिएगा।
एजुकेशनल लोन काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। एजुकेशनल लोन में क्या मार्जिन्स मेंटेन करने होते हैं, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं, यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। तो मैंने तो इसको हमेशा टेबल में याद किया है। इंडिया में अगर आप पढ़ रहे हो, इंडिया के बाहर पढ़ रहे हो, ठीक है, तो अगर चार लाख तक का लोन है, चार लाख से साढ़े सात लाख तक का लोन है और साढ़े सात लाख से ऊपर का लोन है, है ना। इसे हम इस तरीके से, sorry, okay, I am not sure what's happening, give me a moment. Hi. Okay guys, something is wrong and I'm not sure what's it. Technically कुछ गड़बड़ हो रही है, कोई बात नहीं, हम इसको ऐसे ही पढ़ लेते हैं। ओके, साढ़े चार लाख, साढ़े चार लाख से, सॉरी, चार से साढ़े चार लाख, चार से साढ़े सात और साढ़े सात से ऊपर। चार लाख तक यहाँ पे भी कुछ मार्जिन मेंटेन नहीं करनी है, यहाँ पे भी कुछ मेंटेन नहीं करनी है। यहाँ से सा-, चार से साढ़े सात लाख में यहाँ पे पाँच परसेंट है या पंद्रह परसेंट है, और साढ़े सात से ऊपर है, बैंक डिसाइड करेगा दोनों ही केस में, बैंक डिसाइड करेगा दोनों ही केस में। क्या बोल रहे हैं, अगर आप इंडिया पढ़ रहे हैं, हम्म, अगर आप इंडिया में पढ़ रहे हैं तो चार लाख तक कुछ नहीं देना, चाहे आप इंडिया पढ़ रहे हैं चाहे आप अब्रॉड पढ़ रहे हैं। चार लाख से साढ़े सात लाख में यहाँ पे पाँच परसेंट है या पंद्रह परसेंट है, और साढ़े सात लाख से ऊपर यहाँ पे बैंक डिसाइड करेगा, यहाँ भी बैंक डिसाइड करेगा। बस इतना ही है, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चन प्रीवियस अटेम्प्ट से पूछे गए, आपसे फिर से भी पूछे जा सकते हैं। और ये लास्ट टॉपिक है अपन का जो आज हम पढ़ रहे हैं, वो है व्हीकल लोन। ठीक है, व्हीकल लोन अगर एम यू वी है, एस यू वी है, टू व्हीलर है, न्यू कार है, यूज कार है, और यूज कार के लिए तो एन बी एफ सी का रोल भी आएगा, और एन बी एफ सी पे हमारे पास डेडिकेटेड चैप्टर पढ़ेंगे। L T V loan to value ratio जो रहता है दस लाख तक की गाड़ी का पिचासी percent of on road price, मान लेते हैं ऑन रोड प्राइस जो है साढ़े नौ लाख रुपए है, तो उसका पिचासी परसेंट तक का लोन आपको मिल जाएगा। बट अगर एल टी, अगर जो ऑन रोड प्राइस दस लाख से ऊपर है तो सिर्फ अस्सी परसेंट का ही लोन आपको मिल सकता है। तो ये इम्पोर्टेंट पॉइंटर है। हाय, और जो जैसे मान लेते हैं मैंने गाड़ी लोन ली, बारह लाख की गाड़ी थी मेरी, मैंने लोन लिया लेट्स से पाँच ही लाख का या दस ही लाख का, जो भी लोन लाख का मैंने लोन लिया, इस प्रॉपर्टी गाड़ी जो है हाइपोथिकेट हो जाएगी, मतलब ये प्रॉपर गाड़ी जो है बैंक के पास नहीं रहेगी, गाड़ी तो मेरे पोजेशन में ही रहेगी, बट अगर मैंने डिफॉल्ट किया तो गाड़ी उठा के बैंक वाले ले जाएँगे। व्हीकल इंश्योरेंस कराना होगा जो भी मार्केट वैल्यू है, या फिर at least ten percent above the loan amount जो भी हायर है। Please learn this, very important.
अगर डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आता है तो ये तो बहुत आसान है, हम सब में ज़्यादातर लोगों के पास गाड़ी है और हाइपोथिकेटेड है, दस, दस लाख से ऊपर दस लाख से नीचे पचासी और अस्सी वाला परसेंटेज हम समझते हैं। जो ये वाला पॉइंटर है ये हमें लर्न करना है क्योंकि हमें हायर अमाउंट का कराना पड़ेगा, या तो जो मार्केट वैल्यू है गाड़ी की या फिर दस परसेंट जो भी वैल्यू है गाड़ी की, whichever is higher of the loan amount, sorry ten percent of the loan amount या फिर मार्केट वैल्यू, उतने का इंश्योरेंस कराना होगा। ओके, इंपॉर्टेंट है तो इसको बाय हार्ट कर लेंगे। With this we are done with unit twenty four also. अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में, है ना, और यूनिट ट्वेंटी फाइव पढ़ेंगे। और अगर मुझे लगेगा कि हमें एक डेडिकेटेड न्यूमेरिकल के लिए सेशन चाहिए तो वो ले लेंगे, अदरवाइज जब हम एम सी क्यूज़ प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पर न्यूमेरिकल करेंगे। Okay, with this I'll take your leave. This is your friend and your teacher CMA Disha Dua signing off for today. Have a great evening and a beautiful day ahead tomorrow. Bye bye dear bankers. Have a great evening.